ब्रह्माजी के दुर्गा कवच में वर्णित नौ दुर्गा नौ विशिष्ट आउशधियों में विराजमान हैं। ये नौ दुर्गा वास्तों में देव्य गुणों वाली नौ आउशधियां हैं। ये वशधियां प्राणियों के समस्त रोगों को हरने वाली और रोगों से बचाय रखने के लिए कवच का काम करने वाली हैं। ये समस्त प्राणियों की पांचू ग्यानेंद्रियों और पांचू करमेंद्रियों पर प्रभावशाली हैं। नोदुर्गा को लेकर धार्मिक और आध्धात्मिक महात्तो है ही, साथ ही स्वास्ति की लिहाद से भी नौरात्र का महात्वपूर्ण स्थान है, विशेश महात्तो है। नोदुर्गा के नो रूपों को आउशदियों के प्रतीक के तोर पर भी जाना जाता है। मारकंडिये चिकित्सा पध्धती और दुर्गा कवच में इसका उलेक है। नो आउशदि स्वरूपों को सरुप्रथम मारकंडिये चिकित्सा पध्धती के रूप में दर्शा है गया। और चिकित्सा प्रणाली के इस रहस्य को ब्रुम्भा जी द्वारा उपदेश में दुर्गा कवच कहा गया। इसलिए प्रतेक देवी आईरवेद की भाषा में मनुष्य की प्रतेक बीमारी को ठीक करने के साथ ही रक्त का संचालन, उचित और साफ करने का काम करती है। आईरवेद में इन आउशधियों को समस्त प्राणियों के रोगों को हरने वाली कहा जाता है। तो सम्मंधित रोगों में भी नौरात्र शुब भल देने वाले साबित होंगे। देवी के इन स्वरूपों को हम स्वास्त की संजीवनी देने वाला मान सकते हैं। अश्टम महागोरी यानि तुलसी। नौदुरगा का अश्टम स्वरूप है महागोरी जिसे प्रतेक व्यक्ति आउशदी के रोप में जानता है। क्योंकि इसका आउशदी नाम है तुलसी जो घर में लगाई जाती है। तुलसी साथ प्रकार की होती है। सफेद दुलसी, काली दुलसी, मरूता, दवना, कुडरक, अरजरक और शटपत्र ये सभी प्रकार की दुलसी रक्त को साफ करती है। और हिर्दे रोप का नाश करती है। अगली कड़ी में हम बात करेंगे नवदुरगा के नवम सुरूप मा सिद्धिदात्री की और बताएंगे मा सिद्धिदात्री के आउशदियम महत्यु के बारे में। यदि आपने अभी तक हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है। तो आपसे अनुरूद है कि सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट्स भी दें। धन्यवाद। देवी मा की गृपा आपर सदयव बनी रहे। जै मादुरगे।